मैं अनुरोध करता हूं कि जिसके जिसके घर में पानी गया है उसके लिए समझिए बाढ़ हो चुका है। तो या बरियारपुर प्रखंड का 11 पंचायत हो या पड़िया हो, सब जगह चिन्हित कर कर करके मुआवजा दिलाने का काम करें। नहीं, बाढ़ घोषित अभी नहीं हुआ है, इसलिए कि अपना मुंगेर में वो मीटर लगा हुआ है, उस मीटर पे जब तक नहीं जाएगा तब तक घोषणा नहीं होगा। आज बरियारपुर प्रखंड करहरिया पश्चिम में जिला परिषद दुर्गेश कुमार सिंह 9 नंबर वार्ड में हम हैं और यहाँ पे इतना नुकसान हुआ है कि रोड पे देखिए बकरी और गाय माल और ये जानवर रोड पे है और हमारा सारे क्षेत्र का जितने भी मतदाता मालिक हैं सब लोग रोड पे है, बच्चा लोग भी रोड पे है। हम जिला पदाधिकारी महोदय से अनुरोध करते हैं कि आपदा का जो भी व्यवस्था हो, जो जिसके घर में पानी गया है उसको चिन्हित कर कर करके और उसको मुआवजा दिलाने का काम करें। आप माननीय आदरणीय हमारे मुख्यमंत्री साहब नीतीश कुमार जी से अनुरोध करते हैं कि जहां जहां आपदा हुआ है उस घर को चिन्हित करके अपने कर्मचारी अपने पदाधिकारी को भेज करके और वहां जा कर करके और चिन्हित करके उसको मुआवजा दिलाने का काम करें। बाबू भी हैं और जो भी गणमान्य व्यक्ति हैं 9 नंबर वार्ड के सब लोग यहाँ पे हैं और हमारा यही प्रयास है कि जिला पदाधिकारी महोदय से अनुरोध करते हैं कि सबको जो है पन्नी मिलना चाहिए जिसके यहाँ जो है बाढ़ घुसा हुआ है, चाहे वो करहरिया पश्चिम हो या करहरिया पूरब हो या करहरिया दक्षिण हो या नीरपुर पंचायत हो या बरियारपुर प्रखंड का 11 पंचायत हो या पड़िया हो, सब जगह चिन्हित कर कर करके मुआवजा दिलाने का काम करें।
हमारे सभी दर्शकों का कहना है कि बाढ़ कब घोषित होगा, हुआ कि घोषित की नहीं हुआ है?
नहीं, बाढ़ घोषित अभी नहीं हुआ है, इसलिए कि अपना मुंगेर में वो मीटर लगा हुआ है, उस मीटर पे जब तक नहीं जाएगा तब तक घोषणा नहीं होगा। इसलिए हमारा प्रयास है, हम जिला परिषद के नाते बोल रहे हैं जिला पदाधिकारी महोदय से मैं अनुरोध करता हूं कि जिसके जिसके घर में पानी गया है उसके लिए समझिए बाढ़ हो चुका है, उसको चिन्हित कर कर करके उसको जो है मुआवजा का आदेश दिया जाए ताकि उसको जो है भरण पोषण बढ़िया से हो पाए।
जो कि 2-3 महीने से घर छोड़कर रेलवे ट्रैक पर रहता है, उसके लिए क्या हो मिले?
उसके लिए फिलहाल जो है सीओ मैडम जो है सबको पन्नी जो है तिरपाल जो है वो दिया जा रहा है सीओ मैडम के द्वारा चिन्हित कर कर कर। इसी के साथ अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय हिंद, जय भारत, जय सारा समाज के लोग।